दोस्तों, आज का ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग क्लास टेंथ का एक चैप्टर डिस्कस करेंगे जिसका नाम है from the diary of Anne Frank. Anne Frank का नाम आपने जरूर सुना होगा। आपको हिंदी का सिलेबस हो या इंग्लिश का सिलेबस हो, इस लड़की एन फ्रैंक का नाम जरूर सुनने को मिलता है। दोस्तों, आखिर कौन थी एन फ्रैंक? मैं इस वीडियो में आपको ढंग से बताऊंगा कि कौन थी एन फ्रैंक और इसको पढ़ना क्यों जरूरी है। एन फ्रैंक एक 12 साल की लड़की थी दोस्तों, जिसने एक डायरी लिखी थी। प्राइवेट डायरी को कोई पढ़ता नहीं है वैसे, लेकिन इसकी डायरी को बुक्स में छाप दिया। ये कोई चैप्टर नहीं है, किसी की पर्सनल डायरी में से लिखा ली हुई इंफॉर्मेशन है जिसको पूरी दुनिया पढ़ रही है। एन फ्रैंक एक ज्यूइश गर्ल थी, यानी कि एक यहूदी लड़की थी। आपको मालूम है वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर हिटलर ने ज्यू लोगों पर कितना जुल्म किया था, अत्याचार किया था। तो ये उनमें से एक लड़की थी 12 साल की। इस लड़की को उसकी फैमिली के साथ में उसने, उसके आदमियों ने कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया था। ये कंसंट्रेशन कैंप क्या होते थे? जहां पर लोगों को बहुत यातनाएं दी जाती थी। तो वहां पर इसको और इसकी फैमिली को, इसकी बड़ी बहन को, इसकी माँ को, इसके फादर को, इन सबको डाल दिया था ताकि यातनाएं दे सके। हिटलर की इनकी फैमिली के साथ में कोई खास दुश्मनी नहीं थी, बस एक ही गलती थी कि ये ज्यू थे, ये यहूदी थे। मतलब किसी के धर्म को लेकर इतनी क्या नाराजगी कि आपका उससे कोई लिंक ही नहीं है, आपका उसने कुछ, कुछ उस इंसान ने कुछ बिगाड़ा भी नहीं है, तब भी आप उसे कंसंट्रेशन कैंप में डालकर यातनाएं दे रहे हो। अब एन फ्रैंक और उसकी फैमिली हिटलर से बचकर नेदरलैंड्स में रहती थी। जब उसका थर्टीन्थ बर्थडे था, यानी कि 13 साल की जब वो हुई, तब उसके फादर ने उसको एक डायरी गिफ्ट की, पर्सनल डायरी, जिसमें वो अपनी बातें लिख सकती थी, जिसमें से आज हम ये उसकी बातें पढ़ रहे हैं। उस डायरी को उसने बड़ा संभाल के रखा दोस्तों। उसमें वो अपनी personal day to day life के बारे में लिखती थी कि किस तरह से वो हिटलर से बचते बचाते नेदरलैंड्स में रह रहे हैं। अब दोस्तों, ये डायरी कोई बहुत लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, इसके अंदर बहुत लंबी चौड़ी कहानी नहीं लिखी गई है, 5 7 10 20 साल की कहानी, बल्कि 2 साल की कहानी है, जब वो 13 साल की थी और जब वो 15 साल की थी। 13 से 15 साल की कहानी है, यानी 15 साल की एज में एन फ्रैंक की डेथ हो गई थी दोस्तों। फिर उसकी डेथ के बाद में ये डायरी उसके फादर को मिलती है। जब उसकी पूरी फैमिली को कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया गया था ना दोस्तों, उसके बाद में सिर्फ उसके फादर सर्वाइव कर पाते हैं, बच पाते हैं। कंसंट्रेशन कैंप में जिंदा रहना आसान बात नहीं थी, ज़्यादातर लोग मर जाते थे। तो एन फ्रैंक की भी डेथ हो गई, एन फ्रैंक की मदर की भी डेथ हो गई। सिर्फ और सिर्फ उनकी फैमिली में से एक इंसान बचता है, उसके फादर। उसके फादर एंड में बच जाते हैं, कंसंट्रेशन कैंप से जिंदा वापस आते हैं। उसके बाद में उनको अपनी बेटी की डायरी हाथ लगती है, जिसमें वो डे टू डे लाइफ के बारे में लिखती थी। ये डायरी उन्होंने ही गिफ्ट की थी जब वो 13 साल की थी।
उन्होंने उस डायरी को पढ़ा और पूरी दुनिया के सामने उन्होंने इस डायरी को रखा, मतलब पब्लिश करवाया और बताया कि हिटलर ने ज्यूज पर कितने अत्याचार किए थे। तो उसी डायरी का एक छोटा सा हिस्सा है from the diary of Anne Frank. अब मैं आपको बताता हूं कि एन फ्रैंक इस डायरी में लिखती क्या है। वो सबसे पहले तो ये बताती है कि उन्होंने इस डायरी को लिखना शुरू क्यों किया, क्योंकि उनका कोई अच्छा खासा फ्रेंड नहीं था जिसे वो सारी बातें बता सकती, इसलिए वो डायरी को अपनी सारी बातें बताती थी। अपनी डायरी को, अपनी सारी फीलिंग्स को वो अपनी डायरी को बताती थी, मतलब डायरी में लिखती थी। जैसे डायरी कोई निर्जीव चीज़ नहीं है, कोई सजीव चीज़ है जिससे वो बात कर सकती है। अब ऐसा नहीं था कि हमारी फैमिली बहुत छोटी थी, हम लोग आपस में बात नहीं कर सकते थे, बात कर सकते थे। मेरी दादी थी, मेरे साथ में रहती थी, मेरी बड़ी बहन थी, मेरी मदर थी, मेरे मेरे मदर थी, मेरे फादर थे, ये सारे के सारे फैमिली मेम्बर्स थे। लेकिन फिर भी एक डीप फीलिंग्स जो होती थी ना, वो सारी शेयर करती थी वो अपनी डायरी के साथ में। अब यहाँ पर एन फ्रैंक एक बात बोलती है जिसको जिसको आप नोट कर लेना, आप कोटेशन की तरह यूज कर सकते हो। वो बोलती हैं, paper has more patience than people, कि पेपर जो होते हैं ना, उनके पास में ज़्यादा सब्र होता है इंसानों के मुकाबले, कि वो ढंग से बात सुन सकते हैं। हम सारी की सारी बातें इंसानों को नहीं बता सकते क्योंकि हमें लगता है कि वो हमारी बातों से बोर हो जाएगा, जल्दी से जल्दी अपनी जजमेंट पास कर देगा। लेकिन पेपर ऐसा कुछ नहीं करता, पेपर आपकी बात को सुनता रहता है, जो आप लिखते हो वो सारी बातों पे वो कोई रिस्पॉन्स नहीं करता। एक सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि एन फ्रैंक ने अपनी डायरी का नाम क्या दिया था। एन फ्रैंक ने अपनी डायरी का नाम दिया था किटी। इसको नोट कर लेना, उसकी डायरी का नाम दिया था किटी। वो किटी कहकर के बोलती थी जैसे किटी कोई इंसान हो या फिर कोई जानवर हो जिससे वो बात कर रही है। किटी उसकी डायरी थी। इसके अलावा एन फ्रैंक अपनी डायरी में बोलती है कि वो अपनी दादी को बड़ा मिस करती है। दादी उनकी फैमिली के साथ में यहाँ से वहाँ भटक रही थी क्योंकि हिटलर का आतंक छाया हुआ था। 1941 में जब एन फ्रैंक का बर्थडे आया तब उसकी दादी बीमार पड़ गई और 1942 में उसकी दादी की डेथ हो गई। तो जिससे वो बहुत ज़्यादा डीपली अटैच थी, तो इसलिए वो कहती है कि मैं अपनी दादी को बहुत ज़्यादा याद करती हूँ। वो अपनी दादी को इतना मिस करती थी कि इस बार जो उसका बर्थडे आया था ना, इस बर्थडे पे उसने एक कैंडल एक्स्ट्रा जलाई। किसके लिए? अपनी दादी के लिए। ये तो दो बातें हो गई। अब तीसरी बात, तीसरी बात होती है 20 जून 1942, ट्वेंटियथ जून 1942, सैटरडे का दिन था। अपने स्कूल के बारे में बताती है एन फ्रैंक। वो बताती हैं कि उस दिन बहुत बिजी डे था, बच्चे इधर उधर आपस में स्कूल में बातें कर रहे थे और टीचर्स में आपस में बातें हो रही थी। वो डिसाइड करने वाले थे कि कौन से बच्चे को आगे प्रमोट किया जाए। तो एन फ्रैंक भी उन बच्चों में से एक थी। एन फ्रैंक बोलती है कि मेरी क्लास में इतने सारे डम बच्चे थे कि क्या बताऊं।
लेकिन टीचर्स पता नहीं किसको प्रमोट कर दें तो मुझे भी प्रमोट कर सकते हैं या फिर ऐसा हो सकता है कि मुझे कुछ सुनने को मिल जाए, क्योंकि मेरा मैथ सब्जेक्ट बहुत वीक था। मैथमेटिक्स में एन फ्रैंक बहुत वीक थी, बोलती हैं वो। एक टीचर थे मिस्टर कीजिंग, वो हमेशा मुझे डांटते रहते थे क्लास के अंदर क्योंकि मैं बात बहुत करती थी। उस टाइम पर मुझे बात करना बहुत अच्छा लगता था। तो मिस्टर कीजिंग, उन्होंने एक दिन मुझसे कहा कि तुम एक ऐसे लिख कर लाओ चैटर बॉक्स पे। चैटर बॉक्स क्या होता है? जो बहुत बातूनी इंसान होता है ना, उसको बोला जाता है चैटर बॉक्स। तो एक बातूनी इंसान पे कैसे ऐसे लिखा जा सकता है? मैंने फिर भी लिखा और ऐसे बहुत ही अच्छा लिखा, बहुत ही ह्यूमरस ऐसे था, मतलब बहुत मजाक की बातें की गई थी उसके अंदर। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, एन फ्रैंक भले ही बातें बहुत करती थी, लेकिन वो अपनी बातों को अच्छे से जस्टिफाई कर सकती थी। आप उसकी डायरी पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। वो बातें बहुत करती थी लेकिन बहुत स्मार्ट बच्ची थी। यानी अगर आप डायरी लिखोगे तेरह चौदह साल की एज में तो कैसे लिखोगे, लेकिन जब ये बात करती है तो ऐसा लगता है कोई मैच्योर इंसान बात कर रहा है। और ऐसा सब इसलिए हुआ था क्योंकि एन फ्रैंक बहुत बातूनी बच्ची थी और बातें करते करते उसकी समझ बहुत विकसित हो गई थी। वो उस ऐसे के अंदर क्या बोलती है कि एक बातूनी बच्चा तो हर कोई होता है, हर कोई बात करना पसंद करता है, मैं भी बातूनी बच्ची हूँ, लेकिन मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती क्योंकि मुझे बातें करने की आदत मेरी माँ से मिली है। वो ऐसा ऐसा ऐसी ऐसी मजाक वाली बातें लिखती है और ऐसे लिख के ले जाती है अपने टीचर के पास में। उस ऐसे को पढ़ने के बाद में उसके टीचर खुद हंसने लगे। फिर उसके बाद में दो दिन तीन दिन बाद में वापस एन फ्रैंक जब क्लास में बातें करने लगी तो फिर से उसके टीचर ने कहा कि एक और ऐसे लिख कर लाओ। और टॉपिक क्या था? एन इनकरेजेबल चैटर बॉक्स। एक ऐसा चैटर बॉक्स यानी एक ऐसा बातूनी इंसान जो कभी ठीक नहीं हो सकता। ये टॉन्ट मारने के लिए किया था उसके टीचर ने, एन फ्रैंक के टीचर ने। ठीक है, एन फ्रैंक फिर से गई और फिर से एक ऐसे लिख कर लाई। एन फ्रैंक को अब मजा आने लगा था। उसके टीचर बोलते थे, वो लिख के लाती थी। अब तीसरी बार उसके टीचर को बहुत गुस्सा आ गया कि ये लड़की चुप ही नहीं होती, क्लास में बातें करती रहती है। उसके टीचर ने फिर से बोला कि जाओ एक quack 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 chatter box पे एक ऐसे लिख कर लाओ। और अब की बार एन फ्रैंक ने डिसाइड कर लिया कि अब दो बार मेरा मजाक उड़ चुका है, इस बार मेरे टीचर का मजाक उड़ेगा। तो उसने डिसाइड कर लिया कि अब मैं ऐसा ये ऐसे लिखूंगी जिससे टीचर का मजाक बन जाएगा। वो कहती है कि एक डक के तीन बच्चे होते हैं जो बहुत क्वैक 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 करते हैं, जिसके लिए वो डक उनको मार देती है। क्यों? क्योंकि वो क्वैक क्वैक करते हैं और बच्चे हैं तो क्वैक क्वैक तो करेंगे ही, तो डक उनको मार देती है। इससे क्या है, वो इंडिकेट करना चाहती है टीचर को कि बच्चे तो बात करते ही हैं, आप उनको रोक कैसे सकते हो।
अब ऐसा लग रहा है ना कि इसके टीचर इसको गलत तरीके से लेंगे, लेकिन इसके टीचर ने उस जोक को सिर्फ़ जोक की तरीके से लिया और इसके बाद में उन्होंने कभी भी एन फ्रैंक से ऐसा नहीं कहा कि तुम इतनी बातें क्यों करती हो। कुल मिलाकर यहाँ पर एन फ्रैंक कहती हैं कि मैंने टीचर को टीचर के ही तरीके से जवाब दिया और यहाँ पर वो साइन करके अपनी डायरी की इस एंट्री को ख़त्म करती है। ये एन फ्रैंक की डायरी का एक हिस्सा था छोटा सा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही ये पूरी डायरी है दोस्तों, जिसको मैंने चैनल पर कवर कर दिया है। अगर आप चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अभी जाकर देख लीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।